Hello students, welcome to chemical science. और आज का हमारा टॉपिक एक बहुत इंपॉर्टेंट जो प्रीवियस ईयर में बच्चों बहुत बार आपसे पूछा गया है, ठीक है। टॉपिक है हमारा ipso Attack, ठीक है। ipso position क्या होती है ये भी कई बार पूछा गया है, और बाकी इस ipso Attack तो फ्रिक्वेंटली पूछते ही रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो पहले इसकी डेफिनेशन देख लीजिए। A position which is already occupied by a non-hydrogen substituent in an aromatic ring is called ipso position. ठीक है, कोई रिंग है, सपोज आपकी कोई रिंग एरोमेटिक रिंग मतलब बेंजीन रिंग है, और उसमें आपका किसी भी पोजीशन में कोई नॉन हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट है, ठीक है। देखिए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। लाइक ये रही आपकी कोई बेंजीन। आपको पता है वैसे बेंजीन में जितने सिक्स कार्बन है, सिक्स कार्बन में सिक्स हाइड्रोजन अटैच रहते हैं, बट अगर सपोज किसी में कोई नॉन हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट है, सपोज कोई भी सब्स्टिट्यूएंट ए है, ठीक है, तो इस पोजीशन को क्या बोलते हैं बच्चों, जिस पोजीशन में उसे बोलते हैं ipso position. Yes, that's ipso position, ठीक है, ipso position होती है। क्लियर है? या फिर आप इसी पोजीशन में अगर अटैक करते हो, ठीक है, अगर आपका कोई अनदर इलेक्ट्रोफाइल आता है और वो इस पोजीशन में अटैक करके इसको सब्स्टिट्यूट कर देता है, तो इसे बोलते हैं बच्चों हम लोग क्या, ipso Attack. इसके अटैक करने की जो प्रोसेस उसे बोलते हैं क्या, ipso Attack. और वो आके इस ए को सब्स्टिट्यूट कर देता है, इसे बोलते हैं ipso substitution. क्लियर है क्या? जिसमें कोई ग्रुप अटैच्ड है, नॉन हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट है, ipso position, ठीक है, और अगर उसमें आप अटैक करते हो तो ipso Attack, और उसको सब्स्टिट्यूट कर देते हो उस ग्रुप को, तो इसे बोलते हैं हम लोग ipso substitution, ठीक है। देखिए अब इसकी डेफिनेशन ये देखिए, ठीक है, a position which is already occupied by a non hydrogen substituent in an aromatic ring is called ipso position, ठीक है। देखिए, the attack on this position by an electrophile is called ipso attack. Yes, the attack on this position by an electrophile is called ipso attack. Clear है? Then the aromatic substituent, uh, substitution in which a substituent already present is replaced is called ipso substitution. ठीक है, अगर आपकी ipso position में कोई substitution, substitute, substituent group already present है, अगर आप उसको सब्स्टिट्यूट करते हो ना किसी अनदर इलेक्ट्रोफाइल से, तो इसे क्या बोलते हैं हम, ipso substitution. क्लियर है? एग्जाम्पल आपके सामने है, ठीक है। Proto dealkylation of an alkyl benzene in the presence of H positive, मतलब कोई एसिड की प्रेजेंस में। देखिए ये रहा आपका कंपाउंड, ठीक है, रिंग में आपका क्या लगा है, टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप लगा हुआ है, है ना। और इसमें अब देखिए जिस पोजीशन में टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप अटैच्ड है, मींस ये वाली पोजीशन, ये क्या है आपकी ipso position है। और हम चाहते हैं कि हम इसको क्या करें, इस H पॉजिटिव को अटैक इस पोजीशन में करवाएं, ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेगा, ठीक है, पॉजिटिवली चार्ज स्पीसीज है, तो हम चाहते हैं कि इसका अटैक हम इस पोजीशन में करवा दें, ठीक है। तो क्या होगा, तो ये ipso Attack हुआ ना, तो ipso position में अटैक मीन्स ipso Attack, और यहाँ पे हम इस ग्रुप को सब्सटीट्यूट करने वाले हैं, मतलब ipso substitution. बट इस वाले केस में हम सब्सटीट्यूशन नहीं कर रहे हैं, देखिए कैसे, कोई अनदर इलेक्ट्रोफाइल की हेल्प से नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हाइड्रोजन अटैच कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये रहा आपका प्रोडक्ट, आपने H पॉजिटिव को यहाँ अटैक कर, इसको हटाया, रिमूव, रिमूव कर दिया पूरे ग्रुप को, और H पॉजिटिव वहाँ, ठीक है। और ये जो रिमूव वाला जो ग्रुप है इससे क्या बन जाता है, एल्कीन बन जाती है, ये इसका प्रोडक्ट है, ठीक है। अब देखो बच्चों, ये एग्जाम में आपके कई बार आया है, ये टॉपिक बहुत बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो मैं इस रिएक्शन की आपको कंप्लीट मैकेनिज्म भी समझा देता हूँ। देखिए इसकी मैकेनिज्म आप समझ जाएंगे क्या है। ये रहा आपका रिंग और ये रहा इलेक्ट्रोफाइल। तो पहले क्या होगा, इस H पॉजिटिव में अटैक होगा, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है। अब अटैक होगा तो ऑब्वियस सी बात है एक बॉन्ड आपको ब्रेक करना पड़ेगा, लेफ्ट और राइट जहाँ को भी वो बॉन्ड होगा, है ना, क्योंकि भाई एक साइड को तो होगा, ऑल्टरनेट चलते हैं तो एक साइड को बॉन्ड होगा, उसके थ्रू आपने इस H पॉजिटिव को अटैच करवाया। अब देखिए इस कार्बन में अगर H पॉजिटिव आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि इस कार्बन में निगेटिव चार्ज होना चाहिए, और निगेटिव इधर होगा तो उसके एडजेसेंट में पॉजिटिव होगा। यहाँ देख लीजिए, ठीक है, ये देखिए ये रहा आपका C C H three group, ये रहा H, और बाकी एक इसके एडजेसेंट में मैंने पॉजिटिव लगा दिया, और यहाँ नेगेटिव था, यहाँ नेगेटिव में H आके अटैच हुआ, ठीक है। देन अब आपको पता है एरीनियम आयन स्पीसीज बन गई है, यस। अब ये क्या करेगा, रेजोनेंस करेगा, अपने प्लस चार्ज को स्टेबलाइज कर लेगा, तो कर लिया। अब शिफ्ट कर दीजिए इसको यहाँ, प्लस चार्ज, ये देखिए। देन अगेन बॉन्ड की शिफ्टिंग यहाँ, तो प्लस चार्ज इस वाली ऑर्थो पोजीशन में, बस तो यही चलता रहेगा। इसको मैंने यहाँ से कर दिया क्लोज, ये दिस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स मैंने इसके बना दिए एक तरीके देखा जाए तो, ठीक है। और ये रहा बच्चों इसका रेजोनेंस हाइब्रिड, देख लीजिए पूरे सिस्टम में डीलोकलाइज्ड हो रहा है H positive charge, but complete नहीं किया है, ठीक है, क्योंकि कंप्लीट सिस्टम में नहीं जा रहा है, वो सिर्फ तीन पोजीशन पे ही मूव करते रहता है, ठीक है। देन स्टेप टू, अब स्टेप टू में मैंने इसको ले लिया, आपकी मर्जी, आप इनमें से भी कोई ले सकते हो, बट मैंने डायरेक्टली ले लिया। तो अब क्या करना है देखिए, अब मुझे H को सब्सटीट्यूट करना है, तो इस वाले ये लिविंग ग्रुप है, इसको मैंने लीव करा दिया क्योंकि उसका कार्बोकैटायन थोड़ा स्टेबल भी है, देखो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन है ना। और रिंग को मैंने इलेक्ट्रॉन वापस करके इसको डबल बॉन्ड कंप्लीट कर दिया, और H यहाँ आ गया है, इसका मतलब ये क्या बन गई है अब, बेंजीन रिंग। देखिए ये आपका प्रोडक्ट था बेंजीन रिंग, ठीक है, बेंजीन रिंग, और साथ में क्या बन गया बच्चों, एक थ्री डिग्री कार्बोकैटायन, क्लियर है। देन स्टेप थ्री, अब स्टेप थ्री में क्या है, आपका जो कार्बोकैटायन बनाया ना, ये देखिए, और इसमें आपको याद है अगर आपने एक H पॉजिटिव बोरो किया था किसी एसिड से, अब वो एसिड का जो नेगेटिव पार्ट है उसे H पॉजिटिव वापस करना है, तो आप क्या करोगे, किसी भी, देखिए तीनों सी एच थ्री एक जैसे ही हैं, किसी भी H कार्बन से एक H को रिमूव कर दीजिए, H पॉजिटिव रिमूव होगा तो कार्बन नेगेटिव और एडजेसेंट में पॉजिटिव, मतलब नेगेटिव पॉजिटिव आपस में बनाएंगे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन लाइक दिस, और H पॉजिटिव आपने रिटर्न कर दिया। ठीक है, समझ में आया? तो ये इसका कंप्लीट मैकेनिज्म था बच्चों। देखिए तो इसका एग्जांपल और है जो आपके कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है बच्चों, क्वेश्चन की फॉर्म में। ठीक है, complete the following reaction and give its mechanism. Yes, तो रिएक्शन क्या है, आपको एक रिएक्टेंट दे रखा है, आप जानते होंगे इसको आई थिंक। यह है बच्चा आपका orthoxylene. Yes, this is orthoxylene. ठीक है, और इसमें डालना है आपको एसिड H पॉजिटिव। चलिए इसका वो आपसे प्रोडक्ट पूछता है। ठीक है, तो कैसे होगा इसका प्रोडक्ट? बिल्कुल, तो बॉन्ड की शिफ्टिंग कुछ इस तरीके से हो जाती है। देखिए मैं आपको पूरी मैकेनिज्म करके दिखाता हूँ। लाइक सी एच थ्री और नेगेटिव, नेगेटिव में एच पॉजिटिव मीन्स एच, ये सी एच थ्री एच सच है, और इस बॉन्ड की ब्रेकिंग हुई है तो भाई इलेक्ट्रॉन ऊपर शिफ्ट हुए हैं तो सी एच थ्री में नेगेटिव और ये कार्बन क्या हो गया, एक एच के साथ क्या बन गया है पॉजिटिव। एच यहाँ ऑलरेडी होगा, आपको पता है एच हर जगह सिक्स कार्बन्स में अटैच रहते हैं। ठीक है, देन अच्छा ये रिएक्शन इसका स्टेप है रिवर्सिबल, इसके सारे स्टेप रिवर्सिबल हैं। अब यहाँ होता है बच्चा आपका रीअरेंजमेंट। ठीक है, रीअरेंजमेंट देखिए रीअरेंजमेंट कैसा, सी एच थ्री की शिफ्टिंग, और मैं इसे करके दिखाता हूँ सीधे, ये रहा इसका rearrangement product C H three, then यहाँ पर एक ये एच और सी एच थ्री को मैंने इस कार्बन में शिफ्ट कर देना है और ये बन जाएगा आपका अगेन एच और ये प्लस चार्ज यहाँ पे। ठीक है, होता है ऐसा, आप कार्बोकैटायन को रीअरेंजमेंट करते हो। ठीक है, देन आगे बढ़ते हैं, तो ये भी इसका स्टेप आपका रिवर्सिबल है। अब क्या करेंगे आप इसको, देखिए अब आप एक, आपने एक एच बोरो किया था, आप उस एच को रिटर्न कीजिए और इसके इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ शिफ्ट करके एच को पॉजिटिव फॉर्म में रिलीज कर देंगे। तो पॉजिटिव फॉर्म में जब एच निकल जाएगा तो यहाँ पे जो स्पीसीज बची है, लाइक ये एच यहाँ पे बन गया डबल बॉन्ड, एक सी एच थ्री यहाँ पे ऑलरेडी है, ठीक है, और एक डबल बॉन्ड ये है, एक डबल बॉन्ड ये है। ठीक है, क्या है एक तरीका ये पैराजाइलिन मेटाजाइलिन हो गया ना, ठीक है, this is M xylene, Yes, M xylene. तो बच्चों कई बार ये क्या है, ये एक प्रोसेस आपको दिखा रहा है ना, आइसोमराइजेंस, आइसोमराइजेशन दिखाई पड़ रहा है ना आपको यहाँ पे। देखिए ये दोनों एक दूसरे के आइसोमर्स तो हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, orthoxylene in the presence of H positive isomerize हो जाता है कहाँ पे, मेटाजाइलिन में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपसे बच्चों कई बार पूछा गया है विद mechanism. देखिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं। This is bromosilylation, bromodesilylation, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है आपको, ठीक है, सिलाइल ग्रुप को, अ, सब्सटीट्यूट करना है किसी अनदर इलेक्ट्रोफाइल की हेल्प से। लाइक मैं आपको बना के दिखाता हूँ, एक ये है आपका और यहाँ पे एस I M E का होल थ्राइस, ठीक है। रिएक्शन करनी है आपको इसमें बच्चों किसकी, बी are to की। इस बी आर से इस ग्रुप को सब्सटीट्यूट करना है। तो सिंपल आप नॉर्मली सब्सटीट्यूशन कर लीजिए, आपको ज़्यादा इसकी mechanism की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ क्या आ जाएगा बच्चों, बी आर, यहाँ पे already C H three, C H C double O H और एक बी आर और एक S I M E three, तो ये बन जाएगा आपका बच्चों एम ई का whole thrice S I B R, ठीक है। तो इस, इस रिएक्शन को हम बोलते हैं बच्चों ipso substitution, ipso substitution, yes, ठीक है। सब्सटीट्यूशन हुआ ना यहाँ पे, देखो किसी इलेक्ट्रोफाइल की हेल्प से आपने इस ग्रुप को सब्सटीट्यूट किया है, हाइड्रोजन नहीं लगाया मैंने यहाँ पर, ठीक है, सब्सटीट्यूशन किया है, क्लियर है। अगर आप चाहो तो इसमें सब्सटीट्यूशन ना करके हाइड्रोजन भी लगा सकते हो, ठीक है, मतलब हाइड्रोजन से सब्सटीट्यूशन कर सकते हो एक तरीके देखा जाए तो, ठीक है। देखिए कैसे, एक एग्जांपल और ले लेते हैं, ये भी आपकी किसी बुक में मिल जाएगा आपको, ठीक है। This is proto desilylation, ठीक है। प्रोटो डीसिलाइलेशन का मीन्स है प्रोटॉन की हेल्प से आपको यहाँ क्या करना है, डीसिलाइलेशन करना है। और ग्रुप मैंने ले लिया अपना एस I M E का होल थ्राइस, ठीक है, प्लस प्रोटॉन की हेल्प से करना है। आपकी इच्छा है तो आप एच पॉजिटिव डाल दीजिए, या फिर आप sorry H three O positive hydronium ion डाल दीजिए एच टू के साथ, तो ये एच थ्री ओ पॉजिटिव बन जाता है, ठीक है। तो आपको सिंपल वे में देखा जाए तो कुछ नहीं करना है, आपको सीधे सीधे रिएक्शन को कर देना है। यहाँ पर आपको क्या लगा देना है, एच और plus, plus M E S I O H, ठीक है, क्लियर है। ये क्या हो गया आपका, ये एच टू में से आपने देखो एच पॉजिटिव लिया था उसको रिटर्न कर दिया, हाइड्रोजन को मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, एक एच यहाँ लगा दिया, एक ओ एच हमने S I M A three को दे दिया है, ठीक है। तो ये क्या बन गया आपका, बेंजीन फॉर्मेशन हो जाता है। क्लियर है, ठीक है। तो ये बच्चों पहले भी आपके एग्जाम में कई बार आया है, एक एच पॉजिटिव जो बचा है आप चाहो तो उसको फिर से रिलीज करा सकते हो इस साइड, ठीक है, क्लियर है, बट उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, अंडरस्टूड है, ठीक है। तो चलिए, तो बच्चों ये आपका ipso Attack बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर आपके नेक्स्ट टॉपिक में।